दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ पुरानी से पुरानी शुगर यानी डाइपटीज की समस्या को जड़ से खत्म करने का घरेलू उपाए दोस्तो आज कल बड़ों के साथ साथ छोटे बच्चे भी डाइपटीज की चपेट में आ रहे हैं अगर आप भी कहीं सालों से इस वीमारी के शिकंजे में जकड़े हुए हैं तो टेंशन छोड इस नुस्खे को जरूर आजमाए आपको सुनकर थोड़ी हैरानी हो सकती है लेकिन आपको बता दे की ये कोई आम नुस्खा नहीं है बलकि इसको खाने से आपकी डाइपटीज जड़ से खत्म हो जाएगी तो आईए बिना किसी देरी के जानते हैं इस असरदार नुस्खे को बनाने का तरीका इसके लिए सबसे पहले हमें लेने हैं एक मुठी भुने हुए चने कुछ इस परकार से आप जो भुने हुए चने लेंगे वे छिलके वाले ही होने चाहिए फिर इसके बाद हमें लेनी हैं एक मुठी इंद्रजों यह आपको किसी भी पंसारी की दुकान से आसानी से मिल जाएगी इंद्रजों हमारी पुरानी से पुरानी शुगर की समस्या को जड़ से खत्म करने का काम करती है और यह भी हमें इसमें डाल लेनी हैं अब अंत में हमें लेने हैं पांच बादाम और यह भी हमें इसमें डाल लेने हैं अब आपने इन सभी चीजों को एक मिक्सी के जार में डाल कर पीस लेना है तो यह देखे दोस्तों हमने इसे एक मिक्सी के जार में डाल कर अच्छे से पीस लिया है और आपका ये नुस्खा पूरी तरह से तयार हो चुका है अब जानते हैं कि हमें इसका सेवन करना कैसे है दोस्तों जिन लोगों को शुगर की समस्या यानि डाइपटीज की समस्या है उन लोगों ने मेरे बताए अनुसार इस नुस्खे को बना लेना है और हर रोज लंच करने के बाद और डिनर करने के बाद आपने इसकी एक चमच का सेवन करना है और उपर से एक गिलास ताजा पानी पी लेना है जी हाँ दोस्तों मैं आपको एक बार फिर से बता दूं आपने दोपेर का खाना खाने के बाद आपने इसकी एक चम्मच का सेवन करना है और उपर से एक गिलास ताजा पानी पी लेना है इसी परकार से रात का खाना खाने के बाद आपने इसकी एक चम्मच का सेवन करना है और उपर से एक गिलास ताजा पानी पी लेना है पीचे दिये कमेंट बोक्स में जरूर बताएं और ऐसी ही नई नई वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद